Hello everyone, this is Manoj Kumari. Welcome in my YouTube channel Maths Friend, and today we will start chapter second Polynomials exercise 2.5 and question number 4. देखिए फोर्थ क्वेश्चन में क्या है, एक्सपेंड यूजिंग आइडेंटिटीज। ये जो क्वेश्चन दे रखे हैं इनको हमें एक्सपेंड करना है किस आइडेंटिटी का, कि, कि जो आइडेंटिटी में यूज हो रही है। तो देखो x plus two y plus four z का होल स्क्वायर दे रखा है, तो इसमें थ्री टर्म है, वन टू थ्री। तो इस वाली एक आइडेंटिटी होती है हमारे पास a plus b plus c whole square, ये होती है a square plus b square plus c square plus two a b plus two b c और प्लस में टू सी ए। ए का मतलब फर्स्ट टर्म, बी का मतलब सेकंड और सी का मतलब थर्ड। करो इसका यूज, तो ये x square plus two y का स्क्वायर प्लस फोर जेड का square plus two a b, two multiply by x multiply by two y plus two b c, two multiply by two y multiply by four z plus two c a, two multiply by four z और मल्टीप्लाई बाई एक्स। अब देखिए एक्स का स्क्वायर एक्स स्क्वायर हो गया, ये कितना आ जाएगा फोर वाई स्क्वायर, ये कितना आ जाएगा फोर फोर जा सिक्सटीन जेड स्क्वायर, और ये कितना आ जाएगा टू टू जा फोर, ये कितना आ गया बेटा फोर एक्स वाई, ये आ गया। और ये कितना आ गया टू टू जा फोर और फोर फोर जा सिक्सटीन प्लस में सिक्सटीन वाई जेड, और ये कितना आ गया टू फोर जा eight z x, eight z x. तो इस तरह से हमारे पास आंसर आ गया x square plus four y square plus sixteen z square plus four x y plus sixteen y z और प्लस में एट जेड एक्स। ये क्या आ गया हमारा आंसर इस आइडेंटिटी का यूज करते हुए। सेकंड पार्ट, ये देखो two x minus y plus z whole square, इसको हम थोड़ा सा यूं लिख लें टू एक्स प्लस, इसको ब्रैकेट लिख लें माइनस वाई प्लस जेड और क्या हो गया ये होल स्क्वायर। तो इसमें यही आइडेंटिटी यूज करेंगे कौन सी, कि a plus b plus c whole square क्या होती है बताओ, a square plus b square plus c square plus two a b plus two b c और प्लस में टू सी ए। ये क्या होगी इसकी आइडेंटिटी हो गई। तो इसमें क्या करेंगे हम कि ए स्क्वायर तो कितना है टू एक्स का square, b square mean minus y का स्क्वायर प्लस सी स्क्वायर तो जेड का square plus two a b तो two multiply by two x multiply by minus y plus two b c तो two multiply by minus y multiply by z, two b c plus two c a two multiply by कितना हो जाएगा जेड और मल्टीप्लाई बाई टू एक्स। करो इसको सोल्व, टू एक्स का square four x square minus y का स्क्वायर कितना हो जाएगा बेटा? Y square, square always positive, और जेड का स्क्वायर कितना आएगा? जेड स्क्वायर, टू टू जा फोर, और ये प्लस ये माइनस, तो माइनस फोर एक्स वाई, और ये साइन किसका आ जाएगा? माइनस का ही आएगा, और वाई को जेड से करेंगे और टू से, तो ये कितना आ जाएगा? टू वाई जेड, और ये कितना आ जाएगा? टू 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 जा फोर, ये कितना आ जाएगा? टू टू जा फोर जेड एक्स, ये कितना आ जाएगा? फोर जेड एक्स। तो ये क्या आ गया हमारा आंसर। तो इस क्वेश्चन में भी कौन सी आइडेंटिटी यूज की हमने? A plus B plus C का होल स्क्वायर, जो क्या होती है? A square plus B square plus C square plus two A B plus two B C plus two C A. इस आइडेंटिटी का यूज करते हुए हमारा क्या आ गया ये answer. Part number third, third part में क्या है बेटा? Minus two x plus three y plus two z का होल स्क्वायर। तो इसमें भी सेम आइडेंटिटी यूज करेंगे, कौन सी यूज करेंगे बताओ? A plus B plus C whole square क्या होती है? रिमाइंड करो, A square plus B square plus C square plus two A B plus two B C and plus two C A. जब भी आप क्वेश्चन करते हो, जो भी आइडेंटिटी यूज हो रही है बेटा उसको राइट करके दिख, दिखाया करो, ताकि एग्जाम में आपका इंप्रेशन अच्छा पड़े। अब ए माइनस टू एक्स है तो कितना आ जाएगा? माइनस टू एक्स का whole square plus B square कितना है? थ्री वाई का whole square plus C square two z का whole square plus two a b, तो two multiply by minus two x multiply by three y two a b plus two b c two multiply by three y multiply by two z, ये हो गया two b c plus two c a two multiply by two z और मल्टीप्लाई बाई माइनस के टू एक्स। देखिए क्या आ गया इसका आंसर। स्क्वायर ऑलवेज पॉजिटिव, ये कितना आ जाएगा? फोर एक्स स्क्वायर, ये कितना आ जाएगा? थ्री थ्री जा नाइन वाई स्क्वायर, ये टू टू जा फोर और जेड स्क्वायर, साइन तो आएगा इसमें माइनस का, टू टू जा फोर कितना आ जाएगा? टू टू जा फोर, ये था टू ए बी था ना, two a b, two two जा फोर, फोर थ्री जा ट्वेल्व, तो माइनस ट्वेल्व एक्स वाई, ये सारे प्लस के हैं तो साइन किसका आएगा? प्लस का, टू थ्री जा सिक्स, सिक्स टू जा ट्वेल्व, तो ट्वेल्व वाई जेड, और ये प्लस का ये माइनस का साइन आएगा माइनस का, टू टू जा फोर, फोर टू जा एट, तो माइनस में एट जेड एक्स, ये क्या आ गया हमारा आंसर आ गया। तो इस तरह से इस आइडेंटिटी को यूज करते ही हमने क्वेश्चन को क्या किया है, सोल्व किया है। देखिए फोर्थ पार्ट, फोर्थ पार्ट में भी हम यही आइडेंटिटी यूज करेंगे। कौन सी, इसको थोड़ा सा यूं लिख लिया करो चाहे, इसको लिख लिया थ्री ए प्लस, इसको लिख लिया माइनस के सेवन बी और प्लस ये कितना हो गया माइनस का सी, और इसका क्या दे रखा है होल स्क्वायर। ए ये है, ये बी है, ये क्या है सी है, तो A plus B plus C whole square बताओ किसकी इक्वल होती है, A square plus B square plus C square plus two A B plus two B C और प्लस में टू सी ए। ये आइडेंटिटी होती है हमारे पास।
करो इसका यूज। ए स्क्वेयर तो थ्री ए का square, B square minus seven B का स्क्वेयर प्लस सी स्क्वेयर तो माइनस सी का square plus two A B तो two multiply by three A multiply by minus seven B plus two B C two multiply by minus seven B multiply by minus C और plus two C A two multiply by minus C multiply by three A. अब करो एक्सपेंड, थ्री ए का स्क्वायर बताओ नाइन ए स्क्वायर, स्क्वायर ऑलवेज पॉजिटिव, सेवन सेवन जा फोर्टी नाइन बी स्क्वायर और ये कितनी आ जाएगी सी स्क्वायर, टू थ्री जा सिक्स और सिक्स सेवन जा कितना आ जाएगा फोर्टी टू, माइनस के कितने आ जाएंगे फोर्टी टू ए बी और ये टू सेवन जा फोर्टीन तो माइनस के फोर्टीन और प्लस के हो जाएंगे, ये माइनस ये माइनस सेम साइन की मल्टीप्लाई प्लस टू सेवन जा फोर्टीन बी सी, ये माइनस ये प्लस तो साइन आएगा माइनस का और टू थ्री जा सिक्स होगा बेटा और ए सी। तो इस तरह से इसी आइडेंटिटी का यूज करते हुए हमारा आंसर आ गया है। पार्ट नंबर फिफ्थ देखिए, फिफ्थ पार्ट में क्या है, minus two x plus five y minus three z whole square. तो A minus two x, B five y और सी क्या है माइनस थ्री जेड। तो इसमें भी हम कौन सी आइडेंटिटी यूज कर सकते हैं, सेम वही आइडेंटिटी कि A plus B plus C whole square. बताओ किसके इक्वल होती है, A square plus B square plus C square plus two A B plus two B C और प्लस में टू सी ए। ये आइडेंटिटी इसमें यूज करेंगे। तो ए क्या है माइनस टू एक्स का होल स्क्वायर और बी क्या है फाइव वाई का होल स्क्वायर प्लस सी क्या है माइनस थ्री जेड का whole square plus two A B minus two x multiply by five y plus two B C two multiply by five y और multiply by minus three Z और प्लस टू सी ए तो टू मल्टीप्लाई बाई माइनस के थ्री जेड और मल्टीप्लाई बाई माइनस के टू एक्स। अब देखिए इसको कैसे करेंगे, माइनस टू एक्स का होल स्क्वायर कितना हो जाएगा फोर एक्स स्क्वायर और फाइव वाई का स्क्वायर कितना हो जाएगा बताओ बेटा ट्वेंटी फाइव वाई स्क्वायर, ये कितना हो जाएगा नाइन जेड स्क्वायर और ये साइन किसका आएगा, ये प्लस के है और ये माइनस तो साइन आएगा माइनस का, टू टू जा फोर और फोर फाइव जा ट्वेंटी तो कितना आएगा ट्वेंटी एक्स वाई और ये साइन किसका आएगा माइनस का आएगा, टू फाइव जा टेन, टेन थ्री जा थर्टी वाई जेड और ये माइनस का ये माइनस का सेम साइन प्लस हो गए मल्टीप्लाई में, टू थ्री जा सिक्स और सिक्स टू जा ट्वेल्व तो कितना आ जाएगा ट्वेल्व जेड एक्स। ये क्या आ गया हमारा आंसर इस आइडेंटिटी का यूज करते हुए।
ये sixth part, last part of this question. Six part में क्या है, one, one by four A minus one by two B plus one whole square. तो इसमें भी सेम आइडेंटिटी यूज करेंगे, कौन सी बेटा, A plus B plus C whole square. क्या होती है, A square plus B square plus C square plus two A B plus two B C plus में टू सी ए। ये क्या होती है, आइडेंटिटी होती है, A plus B plus C whole square. A क्या है, वन अपॉन में फोर ए का होल स्क्वायर, बी क्या है, minus one upon two B का होल स्क्वायर, और सी क्या है, वन का square, plus two A B, तो two multiply by one by four A multiply by minus के one by two B plus two B C, तो two multiply by minus के one by two B multiply by one plus two C A, two multiply by one multiply by one upon में फोर ए। अब देखिए सोल्व कर सकते हैं इसको, तो वन बाई फोर का स्क्वायर कितना होगा, वन अपॉन सिक्सटीन, और ये A square, square always positive, ये कितना होगा, वन अपॉन में फोर बी स्क्वायर और प्लस में वन। अब देखो इसको, ये क्या था, टू ए बी था, टू वन जा टू, टू टू जा फोर, तो टू और टू की मल्टीप्लाई कितनी आ जाएगी, कितनी आ जाएगी, वन बाई फोर आ जाएगी। ये तो वन इसका आ गया, ये कितनी आ जाएगी, माइनस के वन अपॉन फोर, एक को बीस से करेंगे तो ए बी। अब देखो टू से टू क्या हो गया, कट हो गया। अब इसमें माइनस बी को वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आएगा, माइनस के बी, और टू वन जा टू, टू टू जा फोर, तो कितने आ जाएंगे, प्लस के वन अपॉन में टू ए। ये सी ए था ना बेटा, तो ये सी कितना था हमारे पास वन, और ए कितना था वन अपॉन में फोर, तो टू से टू कट हो गया, तो ये क्या आ गया हमारा आंसर। तो जो सारा का सारा क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर, उसमें सिर्फ एक ही आइडेंटिटी यूज हुई है, that is A plus B plus C whole square. तो ये हर क्वेश्चन में मैंने राइट कर दी है ताकि आपकी अच्छे से कमांड बन जाए इस ये आइडेंटिटी पर, ये आइडेंटिटी आपको अच्छे से लर्न हो जाए। तो एक ही आइडेंटिटी का यूज कर दिया है और बिल्कुल अच्छे से एक्सप्लेन कर दिया है कि भाई इसको ये क्वेश्चन किस टाइप से सोल्व होगा। तो अगर वीडियो आपको अच्छी लगी है, क्वेश्चन अगर समझ में आ गया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। नाउ थैंक्स टू ऑल बेटा।